हेलो दोस्तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं कंपेर करने वाला हूँ अशोक लियरंड बड़े दोस्त आई-4 को अशोक लियरंड बड़े दोस्त आई-3 से जैसा कि आपको पता होगा अभी रिसेंटली में दोनु मॉडल लॉंच हुए थे और ये मॉ दोनु मॉडल लुक वाइज बहुत ही एट्रेक्टिव हैं और दोनु जो आई-3 और आई-4 हैं उनमें बहुत ही सारे यूनिक फीचर्स हैं तो दोस्तो हम सब इन फीचर्स की डिटेल में डिसकसिन करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आई-3 और आई-4 में क्या मेजर ड जिस्ते की मैं फ्यूचर में इस तरह की और भी वीडियो बनाऊंगा इमीडियेटली वह आपको मिल जाएंगी तो दोस्तो स्टार्ट करते हैं पहले बात करूंगा मैं इंजन की जो आप ब्लू कलर में जो पिक्चर देख रहे हैं वो बड़ा दोस्त आई-4 है और ग्रीन क कोई भी डिफ्रेंस नहीं है इसके बाद बात करते हैं डिस्प्लेस्मेंट की इंजन के डिस्प्लेस्मेंट की जो बड़ा दोस्त आई-4 है उसका डिस्प्लेस्मेंट बड़ा दोस्त आई-3 के जैसा ही है दोनों में कोई भी डिफ्रेंस नहीं है क्योंकि इंजन जब सेम रहेगा तो engine का displacement भी same रहेगा को उसमें कोई भी change नहीं आएगा तो अगला हम feature जिसके हम बात करेंगे वो है maximum power तो जब हम हमने दोनु models की maximum power को compare किया तो हमने पाया कि maximum power भी same है क्योंकि दोनु model में अशोक लेन के द्वारा same ही engine यूच किया गया है जहां आपको i4 में 80 horsepower 3300 rpm में मिलता है वहीं i3 में भी आपको 80 horsepower 3300 rpm में मिलता है ये मेरे हिजाब से बहुत ही ज़्यादा अशोक लेन ने horsepower दे रखा है जो इस segment के लिए बहुत ही अच्छा है अगला feature हम बात करेंगे maximum torque की दोस्तो अगर गाड़ी का engine सेम है उसका जो torque रहेगा वो भी same रहेगा तो दोनु गाड़ियों का engine सेम है तो torque में भी हमें यहाँ पर कोई difference देखने को नहीं मिलेगा दोनु गाड़ियों में हमें 190 newton meter का torque मिलता है तो अगला feature हम डिसकस करेंगे दोस्तो अगला जो feature हमने उठाया वो उठाया clutch का दोस्तो clutch में भी हमें कोई difference नहीं मिला दोनु model में company के दोरा same clutch यूज किया गया है 240 mm का single diaphragm push type cable operated clutch company ने यूज किया है i4 में भी और i3 model में भी तो दोनु models के clutch में भी कोई major difference नहीं है same clutch है अगला हम बात करेंगे transmission की तो transmission में भी हमने देखा कि दोनु models में same transmission यूज किया गया है fully synchronized 5-speed manual with cable shift transmission दोनु गाड़ियों में है बड़ा दोस्त i4 और बड़ा दोस्त i3 में जो मेरे हिसाब से ये transmission sufficient है 5-speed इस segment के लिए इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है all cable operated है तो बहुत ही सुविजाज न करेगा अगला है steering steering दोनु ही model में same steering दिया गया है power assisted tiltable column दोनु मोडल्स में है i3 में और i4 में तो इस feature में भी दोनु models में कोई difference नहीं है तो दोस्तों अगला हमने जो feature उठाया वो है breaks का तो जब हम breaks दोनु model के हमने चेक किये तो दोनु models में break भी same है breaks में भी कोई difference नहीं है जहां बड़े दोस्त i4 में front side में disc brake और rear side में drum brake मिलने हैं वहीं i3 में भी company के द्वारा front side में disc brake और rear side में drum brake मिलने हैं तो आपको break में भी दोनु मोडल में कोई difference नहीं मिलने वाला है अगला हम बात करेंगे दोस्तों दोनु मोडल के suspension के बारे में suspension भी दोनु मोडल में same है इसमें भी कोई difference हमें नहीं मिला जहां front side में company parabolic leap spring suspension यूज कर रही है और rear side में semi electrical leap spring suspension यूज कर रही है यह दोनु बड़ा दोस्त i4 और i3 दोनु में common है suspension में भी यहां कोई changes नहीं है अगला हम discuss करेंगे दोनु गाड़ियों के tires के बारे में यहां पर आपको major change देखने को मिलेगा जहां i4 में company की दौरा seven r15 12 pr के tube tire यूज के किये जा रहे हैं वहीं जो i3 वर्जन है इसमें r15 के tubeless tire यूज किये जा रहे हैं तो आपको यहां पर एक बहुत बड़ा major difference tire में मिलेगा tube और tubeless tire अगला जो है weight weight में भी आपको काफी difference मिलेगा जहां बड़े दोस्त i4 का gross vehicle weight 3490 kg है वहीं i3 का 2990 kg है और payload की हम बात करें तो i4 का payload 1860 kg है और i3 का payload 1400 kg है तो यह एक major difference है weight का दोनु models में अगला है seating capacity seating capacity में भी कोई difference आपको देखने को नहीं मिलेगा दोनु models की seating capacity सेम ही है दोनु में आपको 3 seats ARAI certified मिलती है एक driver और 2 co driver के लिए यह segment में आपको किसी और model में नहीं मिलेंगी सिर्फ अशोकलियन के बड़े दोस्त में ही यह facility मिलेगी आपको अगला हम बात करते है fuel tank capacity की दोनु models के fuel tank में difference है जहां i4 में company 50 liter का fuel tank यूज कर रही है वहीं i3 में company 40 liter का fuel tank यूज कर रही है तो यह major difference है दोनु models में i3 और i4 में fuel tank का difference 10 liter का अंतर है अगला हम बात करेंगे दोनु के dimension के बारे में जहां आपको wheelbase i4 में 2590 overall length 50-25 overall width 1842 overall height 261 वहीं i3 में compared to यहां पर आपको wheelbase और overall length में कम मिलता है थोड़ा सा बात करते हैं दोनु models की price की जहां आपको i4 का price 7.79 लाग से 7.99 लाग तक मिलता है वहीं i3 का price आपको 7.75 लाग से 7.95 लाग तक मिलता है यह जो भी price मैं आपको बता हूँ यह exorum price है दोस्तो तो दोस्तो आसा करता हूँ मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि अश्योग लियंड के बड़े दोस्त i4 और बड़े दोस्त i3 में क्या major differences है मैंने आपको one to one comparison करवाया दोनु गाडियों के features से जिससे कि आपको बिल्कुल clarity के साथ यह पता चल जाएगा कि दोनु गाडियों में major difference क्या है तो जैसे कि हमने वीडियो में देखा गाड़ी में weight और थोड़ा length का tires का ही difference है और fuel tank i4 का i3 के comparison में 10 लिटर ज्यादा है तो यह difference है बागी कोई difference नहीं है second जो है major difference price का है बागी engine वगेरा सब कुछ company दोरा same ही यूज किया गया तो दोस्तों आसा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद